Hello everyone, welcome to your channel सुखकेटमी एडवर्ड आज मैं कुछ और कॉस्चिंज लेके आई हूँ मैं में नहीं बेस्ट जो बारक OCS 2024 एक्जाम में आई थे मैक्समिम जितने कॉस्चिंज भी थे मेरे पास मैं सारे के सारे डाल चुकि है और ये एक वीडियो अप्लोड हो चुकि आप देख सकते हो चानल पर विजिट करके ये कुछ और कॉस्चिंज है जो मुझे बच्चों ने बताएं तो मैं ये भी आपके सारे डिस्कस करना चाहती थी ये भी हम कर लेते हैं तो आप इन टॉपिक से भी गो थ्रू हो जाओ अगर आप प्रिपेर कर रहे हो बार के गजाम 2025 के लिए तो ये एक कॉस्चिंज था आया था जिसमें उसने एफ और आफ और आर्बिटल की डाइगराम दे रखी थी ऐसे और पूछा था इनमें से कौन सा ऐसी और बोड़ के रिगारडींग ही पूछ सकता है तो इसलिए आप ऐसे कॉस्चिंज भी पढ़ के रखी आए narrative का कीसे बिएव करते हैं वो कौन से सिग्मा और पाई बॉंड बनाते होते हैं कौन से और आर्बिटल से सिग्मा और पाई बॉंड बनाने में जल् Kä現在 पहले gate में भी आ रखा है, तो यह gate का as it is question उसने pick किया था, कोई change नहीं आया इसमें, तो इसमें क्या है, आपको यह reaction दे रखिया, photochemical, और इसमें आपको पूछा हुआ है कि जो product बनेगा, उसके EPR signals कितने आएगे, यह simple question था, आपको पता है कि photochemical reaction है, तो free radicals बनेगे, तो यह यह वाले free radicals बन जाने थे, okay, और उसने spin की value दे रखिया, 9 by 2, germanium की, तो आप वही formula लगाँगे, 2 and i plus 1 का, तो germanium का number कितना है, 1, और i की value कितना ही दे रखिया, उसने 9 by 2, plus 1, okay, तो इससे आपका answer आजाना था, 10, उसने options दे रखिते, लग-लग, उसमें से जो 10 था, यह तो एक यह वाला question है, तो आप इसी तरह EPR spectroscopy से असान सा question पूछ लेता है, okay, signals के regarding, अगर हम rigid rotor की बात करें, तो इस topic से उसने 2 से 3 question पूछे हुए थे, 2 से 3 questions rigid rotor topic से आ रखिये थे, okay, एक यह question पूछा हुआ था, उसने F block से, उसमें बोला हुए, which of the falling pairs has only ground state populated at room temperature, तो आप इन options के उपर ध्यान मत दो, हो सकता है, यह गलत हो जाए, options क्योंकि मुझे जैसे बच्चों ने बताए है, मैंने यहाँ पे लिख दिया, बट जो question पूछा हुआ है, वो सही है, okay, तो question में अलग-लग, जो options है, उसमें अलग-लग ऐसे F block दे रखे के टाइन, okay, lengthenide, lengthenide series से आ रखे थे, तो उसमें उसने पूछा है कि इन में से किसके पास जो होती है, ground state populated होती है, तो ऐसे questions वो आगे भी पूछ सकता है, lengthenide, actenide series से, तो अकसर ही हमें, आपको यह भी पता है कि हर competitive exam में F block से question तो आता ही आता है, और आता भी ऐसा ही है, okay, अगर जातो आप ground state के बारे में पूछ लेता है, या उनके dia magnetic, paramagnetic behavior के बारे में पूछ लेता है, maximum time question आता है, उनके magnetic moment के बारे में पूछता है, okay, तो यह question सारे के सारे ही आप तब ही कर सकते हो अगर आपको electronic configuration के बारे में पता है, तो F block elements की, जो electronic configuration है, वो आपको पता होनी चाहिए उसकी आप पहले प्रैक्टिस करके जाओ यह नहीं है कि जब एक्जाम आएगा आप तब करके जाओ तो तब आप भूल जाते हो तो इसको अपनी प्रैक्टिस में रखो जिसमें वो स्टेबल रहते हैं जो उनकी एक्ट्रोनिक कंफिग्रेशन है उसको आप याद रखके जाओ एक टैबलर फॉर्म में बना लो उसको अपना तो उसकी प्रैक्टिस करो फिर उसे हिसाब से जितने भी मैक्समुम कुश्चन आते हैं प्रिवियस येर में यह अलग ज जैसे ग्राउंड स्टेट से जा मगनेटिक मोमेंट के उपर उनको प्रैक्टिस करो फिर ही आप ऐसे कॉश्चन अटेंप्ट कर सकते हो तो यह असान सा कॉश्चन था तो यह वही करेगा जिसको लेक्ट्रोनिक कंफिग्रेशन आती है तो लेक्ट्रोनिक कंफिग्रेशन आ आप जरूर करके जाओ F-Block की, उससे question आता ही आता है हर exam में, इस तरह एक question पूछा हुआ था, उसने nucleus के बारे में, उसने बोला था, which of the following statements about nucleus is not correct, तो दो options तो जैसे ये हैं, दो options मुझे नहीं पता, एक option जैसे दिया था, neutrons are lighter than electrons, और एक दिया था, neutrons on bombardment produce mesons and nucleons, ultimately ये क्या है, कि जो focus करने वाली बात है, वो ये है, कि जैसे एक question उसने इस बार ये पूछ लिया, E over M ratio के बारे में, which mean वो nucleus, neutron, proton और electrons के तीनों को comparison रखता है, जैसे E over M ratio पूछ लिया है, उनकी, इस तरह nuclear committee में, जैसे जहां पर इनकी definitions दे रखी होती है, nuclear committee में, bombardment के regarding, जो वो भी definition दे रखी होती है, आप उनके उपर भी focus करें, ओके, इसी तरह nuclear committee से एक question और आ रखा था, decay constant के regarding, और आपको पता है, net में अगर देखोगे, gate में देखोगे, सब competitive exam जो है, उनमें decay constant से एक नएक numerical तो आता ही है, तो इसने बार्प में भी डाला हुआ था, decay constant से, तो decay constant वाला topic आपने skip नहीं करना है, उसमें जैसे radioactive, उसका time पूछ लिया जाता है कि कितने में वो decay, ओगा जान, decay constant पूछ लिया जाता है, लेमडा तो आपने वो वाला topic भी करके जाना है, ओके, और neutron, proton, electron इनकी जो comparison study होती है, इनकी E over M ratio, इनका कौन सा heavy होता है, कौन सा lighter होता है, कि कि ये सारे particles हैं, जो और अगर bombardment होती है nuclear chemistry में, तो कौन से particles generate होते हैं, ये सब आपको पता होना चाहिए, तो आपने ज़्यादा deeply नहीं जाना है, nuclear chemistry में decay constant के regarding, जो numericals होते हैं, books में अक्सर ही दे रखे होते हैं, आप वही पढ़ सकते हो, वो sufficient होता है, और उनको go through होना है, बुक में से nuclear chemistry topics जो है न, उसको अच्छी तरह पढ़के जाना है, तब ही कर सकते हो, आप है, असानी है इन questions न, इसी तरह एक question पूछा था, उसने कि इन में से कौन से easily oxidation कर सकता है अपनी, इसलिए oxidation topic है जो, oxidation reactions है जो, reduction reactions, एक topic होता है, beta elimination reactions, इन reactions के बारे में आपको पता होना चाहिए, तो ये एक question आ रखा था, इस type का, एक ऐसा question पूछ लेता है, जिसमें अलग-लग reactions दे रखी है, उसने, ये भी question आया था, तो इसमें, exact तो नहीं मुझे पता है, ये ही reaction है, जो मुझे बताया गया, इसे साब से, वैसे भी ऐसा question देखने को मिलता है, आपको क्या दे देता है, अलग-लग reactions दे देता है room temperature पे, low temperature पे, high temperature पे, इसी साथ से पूछ लेता है, तो enthalpy की value दे देता है, इसमें क्या है, release हो रही है, heat या absorb हो रही है, उसे साब से आपने decide करना होता है, उसकी entropy को ध्यान में रखते हुए, उसकी gives free energy जो है, उसकी value को finally ध्यान में रखते हुए, temperature के coding उसमें क्या variation आता है, उसी साथ से reaction की spontinity decide करनी होती है, तो इस तरह की जो questions होते हैं बहुत मिल जाएंगे, आपको net के paper में मिल जाएंगे, gate के में मिल जाएंगे, जब आप books में ही देख सकते हो, वहां भी मिल सकते हैं आपको ऐसे questions, तो आप इन questions की भी practice करो, जो reaction spontinity है, जो non-spontinity है, इन reactions की, जो इनके उपर भी question आता है, ऐसा असा question ही आता है, आपको value नहीं देगा, बस directive पूछेगा, तो आपने entropy देखनी है, और उसे साथ से आपने temperature variation करके देखनी है, और Gibbs free energy की value देखनी है, कैसे vary होगी, उसे साथ से आपने decide करना है कि reaction spontaneous होगी, या non-spontaneous होगी, तो एक ये topic जा दिया, मुझे पता चला था, इस में से जासे चार option दे दिया, और पूछ लिया, इन में से कौन सा most precise value है, इन में से कौन सी precise value है, most, तो ऐसा question भी आप कर लेना, practice कर लेना इसकी, इस तरह एक question और आया हुआ था, रमन स्पेक्ट्रोसकोपी से, तो उसमें क्या पूछा फर्स्ट स्टोक लाइन और रेलिग्स लाइन है, जो उन दोनों का difference दिया हुआ था, और अगर options देखें तो options में different, different wave numbers दे रखे थे, it means आपने इस topic के उपर भी ध्यान रखना है, रमन स्पेक्ट्रोसकोपी से, जो numericals हैं, जिसमें stokes lines निकालनी होती है, anti-stokes line निकालनी हो उनके उपर जितने भी आपके numericals बनते हैं, आप books से ही पढ़ सकते हो, जहां भी आपको ऐसे questions मिल जाते हैं, आप उनको भी practice करने ना, तो इससे भी question आता है बाती, इस तरह एक question, यह तो मैंने आपको बताई दिया कि nuclear chemistry से decay constant के उपर ध्यान रखना, उसमें से पक्काई numerical आ जाएंगे practice करने के लिए, और एक question मैंने अपनी पिछली वीडियो में discuss कर रहा था, RS configuration के regard, मुझे बाद में बच्चों ने बताया कि उसमें क्या है, OH और NH2 है, उसकी जो stereo chemistry है, वो कुछ ऐसे दे रखी थी, जो OH दे रखा था, जो पिछली वीडियो में मैंने OH अबव दी प्लेन लिया है, एक्चल में OH बिलोव दी प्लेन था, और NH2 मैंने बिलोव दी प्लेन लिया था, ये है अबव दी प्लेन, ये थी एक्चल में structure जो, एक्जाम में ये वाला question आया था, और इसको उसने one carbon दिया था, इसको second वाला दिया था, और इसकी RS configuration निकाल लिए, तो इ अगर इन दोनों में बात करें, तो इस carbon के साथ nitrogen लगी है, जिसका atomic number high है, as compared to ये वाला carbon जिसके साथ direct carbon ही लगा है, जिसका atomic number लो है, तो इस हिसाब से अगर हम benzy ring इस carbon को और इस वाले carbon को देखेंगे, तो इस वाले carbon की priority जाद आएगी, तो first इसको दिया था, second इसको तो इस ring core मिलेगा, third number, तो अगर आप देखोगे, तो ये क्या जा रहा है, one, two, three, four, ये जा रहा है, anti-clockwise, तो जिसी substance की configuration रहनी चाहिए, S, but fourth group जो है, वो क्या है, above the plane, तो जिसकी वज़े से, ये किसमे convert हो जाएगा, R configuration में, तो जो first की रहेगी, वो रहेगी R, अगर हम second की बात करे तो इस carbon के साथ direct nitrogen लगा है, तो ये first priority पे रहेगा, hydrogen है, जो फोरी plane है, fourth, okay, इसको तो fourth number ही मिलेगा, अगर इन दोनों को compare करें, तो obvious है, इस carbon के साथ तो बहुत कुछ लगा हुआ है, oxygen लगा हुआ है, directly, तो इसको second number मिलेगा, और इस methyl को मिलेगा, third, तो ये है first, second, third, तो ये कौन सा जा रहा है, anti-clockwise, okay, तो anti-clockwise है, और अगर fourth group को देखते हैं, वो भी below the plane है, तो जिसकी वज़े से ये S ही रहेगा, तो first carbon की R configuration रहेगी, और second की S, ये था आपका correct answer, इस question क, clear, तो ये questions आप practice कर लेना, इसके बीना, अगर मुझे कुछ और मिला, कोई है question तो मैं देख ल और चैनल को like, share और subscribe जरूर करें, ये मुझे बहुत motivate करता है, जो आपके भूल जाते हो करना, और इस तरह ही, अगर कोई और topic है, जो जिसके उपर बार मैं देख लोगी, previous year questions, जो बारक के हैं, जिनके उपर examiner focus करता है, और repeat होते हैं, उनकी मैं अलग से एक video बना दूँग होता है, वो मैंने upload कर रखी है, अब उसके next video में मैं numericals डालूँगी, जो अब तक जो previous year questions आ रखे हैं, लग-लग exams में, CP and CV के बेस के उपर, तो वो वीडियो आएगी, आप बनेरो चैनल के उपर, like, share, subscribe जरूर करो, thank you